तो फ्रेंड्स, आज की रेसिपी बहुत झटपट सी है, क्रिस्पी सी, करारी सी है। ये बच्चे बड़े सभी को पसंद आएगा और आप इसे लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। इसे बनाना बहुत आसान है और बहुत ही जल्दी बन जाता है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं बिना कोई वेस्ट किए टाइम। तो कढ़ाई में डालना है एक चम्मच तेल और डालेंगे हम थोड़ा सा पचफोरन और सबसे पहले हम इसका आलू का मसाला बना के यहाँ पे रेडी करेंगे। पचफोरन जैसे ही लाल हो जाएगा तो अदरक, लहसुन, मिर्च मैंने कूट लिया था, उसे डाल देना है इस तरह से और धीमी आंच में इन्हें भून लेना है। तो फिर हम इसमें थोड़े से मसाले ऐड कर देंगे। तो आधा चम्मच हल्दी डालना है और आधा चम्मच गरम मसाला। आंच एकदम धीमा रखना है और हल्की आंच में इसे भून लेना है। फिर मैंने आधा किलो आलू लिए थे उबले हुए, इन्हें मैश कर लेना अच्छे से और इन्हें भी डाल देना है। अच्छी तरह से हम इसे मिक्स करेंगे। यहाँ पे मैंने चाट मसाला लिया है, आमचूर का पाउडर भी आप ले सकते हैं या नींबू का रस ले सकते हैं। तो इन्हें अच्छे से यहाँ पे हम मिक्स करेंगे और थोड़ा सा स्वाद अनुसार हम नमक ऐड करेंगे, यानी एक चम्मच यहाँ पे नमक हमने ऐड किया है और थोड़ी सी हम धनिया डाल के अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। आज हमें धीमा ही रखना है, अच्छे से इसे तब तक हम मिक्स ना कर लें जब तक ये मसाले नमक अच्छे से मिक्स हो जाएंगे। और थोड़ा सा फ्रेश हरा धनिया डाल देना है। यहाँ पे हमारा सुपर टेस्टी सा आलू का मसाला बनके तैयार हो जाएगा। तो इसे आलू के मसाले को आपको थोड़ा सा टेस्ट ज़रूर करना है कि नमक बरोबर है कि नहीं। और इसे हम निकाल के साइड में रख देते हैं ठंडा होने के लिए। तो नेक्स्ट प्रोसेस में हम बढ़ते हैं। तो यहाँ पे फिर से उसी कढ़ाई में मैंने एक चम्मच तेल लिया है और यहाँ पे हम थोड़ा सा पानी डालेंगे, यानी एक कटोरी इसके अंदर हम पानी डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने रेड चिली फ्लेक्स ली है, इसे डाल देना है एक चम्मच। और थोड़ा सा हम इसमें ऐड करेंगे यहाँ पे आमचूर का पाउडर और फ्रेश कटा हुआ धनिया लेंगे और अच्छे से। और यहाँ पे मैंने आधा कप सूजी लिया है और चलाते हुए इसे डालेंगे इसके अंदर। तो सूजी की एक भी बड़े चंक्स न रह जाए इसलिए इसे चलाएंगे तब तक, और जब तक इसका पानी सूख न जाए इसे धीमी आंच पे हम इसे पकाते जाएंगे। तो सख्त आटे की तरह इसका डो हमें तैयार करके रख लेना है और तब थोड़ा सा इसमें हम नमक ऐड कर देंगे कि नमक अच्छे से इसके अंदर मिक्स हो जाना चाहिए और इसे हम पकाते जाएंगे फ्रेंड्स। तो जब तक ये सूख ना जाए तब तक इसे पकाते जाएंगे। तो तकरीबन तीन से चार मिनट के अंदर अच्छे से ये सूख जाएगा। तो कुछ इस तरह से ये हमारा डो बन के तैयार हो जाएगा। तो हाथों की मदद से इसे हम थोड़ा सा चेक करेंगे कि हाथों पे चिपक तो नहीं रहा है। इस तरह से यहाँ पे ये देख सकते हैं, इसी स्टेज पे ये हमारा बन के तैयार हो गया है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स थाली या कोई भी मोल्ड आप ले सकते हैं और इसे मैंने यहाँ पे थाली का इस्तेमाल किया है। थोड़ा सा तेल लगा के अच्छे से फैला लिया है। फिर जो सूजी का हमने डो तैयार किया था ना, इसे हाथों पे अच्छे से स्प्रेड कर देना है, अच्छे से पूरी तरह फैला देना है। फ्रेंड्स ये काम करना हमें बहुत ज़रूरी है और जब ये गर्म रहे ना तभी हमें अच्छे से फैला लेना है, नहीं तो सूख जाएगा तो डो हमारा सख्त हो जाएगा। तो इसे आधे घंटे के लिए हमें रेस्ट देना है।
अब 10 मिनट में भी यहाँ पे ये तैयार हो जाएगा। उसे मैंने साइड किए जैसे इस तरह से चाकू से हमें कट कर लेना है। और अभी साइड साइड से यहाँ पे हमने कट करके रेडी कर लिया है। तो बीच से भी इस तरह से स्क्वायर शेप हमने तैयार कर लिया। आपका जो इच्छा हो इस तरह से आप ये तैयार करके रख सकते हैं। बहुत आसानी से ये बन जाता है और बच्चे बड़े सभी को बहुत पसंद आता है। आप इसे लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं और आप इसे स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो अब आलू का मसाला लेना है और हाथ की हथेलियों पे कुछ इस तरह से थाप लेना है, यानी कि सैंडविच की तरह इसे बना लेना है। अब हमने जो सूजी का नाश्ता तैयार किया है ना, उसके बीच में इसे हम रख देंगे कुछ इस तरह से। तो जैसे हम सैंडविच बनाते हैं ना, उसी तरह से ये तैयार हो जाएगा। अच्छे से चारों तरफ दबा देना है ताकि ये मसाले अच्छे से फैल जाएं सभी। जब हम खाएं तो आलू का मसाला चारों तरफ हमें मिले। कुछ इस तरह से हमें ये दबा देना है तो हमारे यहाँ पे सूजी आलू का सैंडविच तैयार होकर रेडी हो जाएगा। और इसे हम अच्छे से दबा देते हैं ताकि ये खुले ना। तो अब क्या करना है, यहाँ पे मुझे चाकू लेना है और इसके ऊपर इस तरह से हम कट लगा देंगे ना, तो ये नाश्ता देखने में बहुत ही टेस्टी तो रहता ही है और देखने में बहुत खूबसूरत लगता है। तो आप इस नाश्ते को स्टार्टर में या मेहमान को किसी को भी देंगे ना तो बहुत खुश हो जाएंगे। तो आप इस नाश्ते को डीप फ्राई भी कर सकते हैं या शैलो फ्राई कर सकते हैं। मैं इसे शैलो फ्राई कर रही इसलिए मैंने यहाँ पे तवा लिया है। एक चम्मच तेल डालेंगे तो ये नाश्ता अच्छे से क्रिस्पी करारा हो जाएगा। तो इस तरह से करेंगे ना तो बहुत कम तेल में ही ये नाश्ता बन के तैयार हो जाता है ना। तो बहुत ही क्रिस्पी करारा सा करना है तो इस तरह तवे पे हमें तीन से चार मिनट के लिए धीमी आंच पे इसे पका लेना है। मतलब सूजी तो हमने पहले से पकाया ही है, बस इसे थोड़ा सा क्रिस्पी करारा कर लेना है तो बहुत अच्छा लगता है। आप इस सैंडविच को इस तरह भी खा सकते हैं और इस तरह से भी खा सकते हैं, आपकी जैसी इच्छा हो उस तरह से आप खा सकते हैं। और यहाँ से तीन से चार मिनट में ये नाश्ता बन के तैयार हो जाएगा। तो मैं आपको साइड से पलट के भी दिखाती हूँ कि ये पीछे की लेयर आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से पकी थी। और इस तरह से थोड़ा सा दबाते हुए पकाएंगे और हिलाते डुलाते, मतलब दोनों तरफ से अच्छे से ये पक जाए। तो मैं आपको पलट के दिखाती हूँ ये नीचे की लेयर कैसी है। देखिए इस तरह से गोल्डन लेयर एकदम कर लेना है, तो अब नाश्ता हमारा एकदम क्रिस्पी बनेगा ना। तो इस तरह से देख लीजिए हमने सभी सैंडविच को पलट के रख लिया है। तो आपको ये नाश्ता कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा, अच्छा बुरा जैसा भी लगा आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा। आपकी फीडबैक बैक का हमें तैयार रहता है। तो बिल्कुल सिंपल सा नाश्ता है, बहुत ही जल्दी बन जाता है और बच्चे बड़े सभी को पसंद आता है। आप चाय के साथ और ऐसे ही छोटी मोटी भूख में आप इस नाश्ते को बनाएं, आपको बहुत अच्छा लगेगा। इवन आप बच्चों को टिफ़िन में भी देंगे तो उन्हें बहुत पसंद आएगा। डिफरेंट डिफरेंट तरीके के आलू सूजी के नाश्ते तो मेरे चैनल पे आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे क्रिस्पी करारा सा नाश्ता बन के तैयार हो गया है ना। तो कल फिर मिलेंगे, रखें अपना ध्यान, बाय बाय।